दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि अगर आप इस महाशिवरात्रि पर भोलेनाथ का अभिषेक इस प्रकार करेंगे तो होगा शुभ, और हम बताएंगे आपको विशेष पूजन विधि जिससे भगवान शिव शंकर जल्दी प्रसन्न होंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। शिव को प्रसन्न करने के लिए यह सबसे अच्छा दिन महाशिवरात्रि को माना जाता है। 2018 में फाल्गुन मास की चतुर्थी तिथि 13 फरवरी को रात दस बजकर चौंतीस मिनट से शुरू होगी, जो 14 फरवरी को रात बारह बजकर चौदह मिनट तक रहेगी। साल की सभी शिवरात्रि में महाशिवरात्रि सबसे महत्व होती है। महाशिवरात्रि के दिन ही भगवान शिव शंकर और देवी पार्वती की शादी हुई थी। इसी दिन भगवान शिव ने कालकूट नामक विष को अपने कंठ में रख लिया था। महाशिवरात्रि के दिन समुद्र मंथन के समय निकले कालकूट नाम के विष को अपने कंठ में धारण करने के कारण ही भगवान शिव को नीलकंठ कहा जाता है। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel life hacks पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने हमारे channel life hacks को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया पहले इसे सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल पर अवेलेबल बेल आइकन को अनेबल जरूर करें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोस के बारे में आपको जानकारी मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, महाशिवरात्रि के दिन व्रत रखने की परंपरा सदियों से चली आ रही है, इसीलिए इस दिन भगवान शिव की विशेष कृपा प्राप्त करने के लिए व्रत रखने का विधान है। इस दिन सुबह उठकर स्नान कर शिवलिंग पर जलाभिषेक करना चाहिए। महाशिवरात्रि के दिन शिव को अभिषेक करने का भी विधान है। दोस्तों, भगवान शिव के अभिषेक में दूध, गुलाब जल, चंदन, दही, शहद, चीनी और पानी जैसी विभिन्न सामग्रियों का प्रयोग करना चाहिए। इस दिन भगवान शिव के प्रिय चीज बेलपत्र को अवश्य चढ़ाना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि इस दिन शिव को बेलपत्र चढ़ाने से शिव अत्यधिक प्रसन्न होते हैं। महाशिवरात्रि के दिन शिव के प्रिय चीज धतूरे को भी चढ़ाना चाहिए। धतूरा शिव को बहुत प्रिय है। दोस्तों, शिव पुराण के अनुसार भगवान शिव का अभिषेक गंगा जल या दूध से करना चाहिए। करना चाहिए। अगर आप इन चीज़ों से भगवान शिव का अभिषेक करते हैं तो भगवान शिव बहुत प्रसन्न होते और अपनी कृपा हमेशा आप पर बनाए रखते हैं। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का टॉपिक, जिसमें हमने आपको बताया कि अगर आप भोलेनाथ को प्रसन्न करना चाहते हैं तो भगवान शिव का इस प्रकार अभिषेक करें। उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आए। अगर आपको ये वीडियो फ़ायदेमंद लगे तो आप इस जानकारी को अपने दोस्तों से जरूर शेयर करें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके ज़्यादा लोगों तक इस जानकारी को पहुंचाएं। लाइक एंड कमेंट करके अपना फीडबैक भी दें और हमारे channel life hack को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Keep sharing and keep supporting us. हम जल्दी मिलेंगे आपको एक और नई वीडियो के साथ। Thanks for watching.